गुड मॉर्निंग दोस्तों, welcome back to new video. और देखिए दोस्तों, ये सीड जो है वो मैंने पिछले 20 तारीख को लगाए थे और आज जो है वो 30 तारीख हुई, यानी कि 10 दिन हुए हैं। तो आज के इस वीडियो में मैं प्रैक्टिकली आप लोगों को adenium के सीड्स जर्मिनेशन करना सिखाऊंगा। आपको मैं स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा, दिखाऊंगा कि किस तरह मैंने ये सीड्स जो लगाए थे। और देखिए ये आज 10 दिन का ये रिजल्ट है। तो वीडियो पूरा ज़रूर देखिएगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो की शुरुआत करते हैं। मैं उम्मीद रखता हूं दोस्तों कि कल जो मैंने वीडियो अपलोड किया था वो आप लोगों ने ज़रूर देखा होगा। अगर नहीं देखा तो ये वीडियो ख़त्म होने के बाद ज़रूर देखिएगा। वो वीडियो आप देखोगे तभी आपको जो है वो ये वीडियो पूरा समझ आएगा। उस वीडियो में adenium के रिलेटेड काफ़ी इन्फॉर्मेशन और जो कुछ गलतफहमी है उसके बारे में बताया है, तो वो देखना बहुत ज़रूरी है। तो दोस्तों, अच्छे जर्मिनेशन के लिए सबसे पहले हमें फ्रेश adenium के सीड्स चाहिए होते हैं। आप किस तरह से फ्रेश adenium seeds और पुराने adenium seeds ये डिफरेंस कर सकते हो, उसके लिए मैंने एक वीडियो बनाया है, वो भी आप ज़रूर देखिएगा ताकि आपको पता चले, उसमें सभी डिटेल्स है। और दोस्तों, आप अगर इस चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और इस वीडियो को जो है वो लाइक कर दीजिए। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। देखिए दोस्तों, मैं ये सभी सीड्स लगाने वाला हूँ। सबसे पहले हमें जो चाहिए होता है वो इस तरह के डिस्पोजेबल ग्लास चाहिए होते हैं, जिसमें हम सीड्स को पानी में सोक करेंगे, मतलब पानी में छः सात घंटे। और दोस्तों, ये पानी जो है वो नॉर्मल पानी है जो हम पीने के लिए यूज़ करते हैं, मटके में से वही यूज़ करना है और कोई पानी यूज़ नहीं करना, और जो नॉर्मल टेम्परेचर में होना चाहिए। फिर देखिए, ये डिस्पोजेबल ग्लास लीजिए, उस पर आप जो है वो जो सीड्स है उसकी आईडी मार्क कर दीजिए किसी भी तरह, और जो सीड्स है वो ग्लास में डाल दीजिए। दोस्तों, ये वही सारे सीड्स है जो मैंने चैनल पे सेल के लिए रखे थे और काफ़ी हमारे यूट्यूबर मित्रों ने जो है मुझसे वो सीड्स खरीदे भी थे। तो आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको किस तरह का जर्मिनेशन मिला है, ताकि मुझे जो फीडबैक भी मिल जाए और हमारे जो नए सब्सक्राइबर हैं उन लोगों को भी फीडबैक मिले कि मेरे सीड का जर्मिनेशन कैसा होता है। तो चलिए, सारे सीड जो है वो मैं इस तरह से ग्लास में रख देता हूँ। देखिए, वैसे तो मुझे काफ़ी वैरायटी के लगाने हैं, लेकिन इस वीडियो में मैं सिर्फ ये इतनी वैरायटी के ही बताऊँगा। तो देखिए, ग्लास में मैंने रख दिया। फिर इसमें यह पानी डाल दीजिए। आप पानी इतना डालिए कि आधा ग्लास तक भर जाए।
जिससे सीड्स अच्छी तरह से अंदर डूब जाए और भीग जाए, ताकि उसका जो ऊपर का कवर है वो मोटा हो जाए और सीड्स को जर्मिनेशन में आसानी मिले। इसीलिए सीड्स को भिगाने पड़ते हैं और कोई सीड्स को भिगाने का लॉजिक और कोई नहीं, बल्कि यही है। अब बात करते हैं कि सीड्स को किस कितने घंटों तक पानी में रखना है। तो देखिए दोस्तों, मेरे सीड्स जो फ्रेश है मैं मैक्सिमम छः घंटे तक रखता हूँ, उससे ज़्यादा नहीं रखता। अगर इम्पोर्टेंट सीड्स है तो कभी कभार छः से लेके दस घंटे तक रखना पड़ता है, लेकिन उससे ज़्यादा मैं नहीं रखता। और मैं आपको आगे बताऊंगा कि किस तरह से पता चलेगा कि आपके सीड्स जो है वो अच्छी तरह से सोख हो चुके हैं और आप आपको निकाल लेना है, क्योंकि अगर आपने ज़्यादा रख दिए तो भी सीड्स ख़राब होने का बहुत चांस रहता है। देखिए, अगर कम सोख हुए तो कोई खराबी नहीं, फिर भी सीड्स तो जर्मिनेशन हो ही जाएगा, लेकिन अगर ज़्यादा सोख हो गए तो सीड्स ख़राब होने के चांस बहुत बढ़ जाते हैं। तो ये बात का हमेशा ख्याल रखिए कि सीड्स ज़्यादा नहीं रहने चाहिए पानी में। देखिए, अभी पानी में छः घंटे हो चुके हैं और देखिए ये सीड्स जो है वो सारे सीड्स अच्छी तरह से पानी सोख के फूल चुके हैं, मतलब मोटे हो चुके हैं। उसका जो ऊपर का कवर होता है ब्राउन कलर का, वो थोड़ा मोटा हो गया है और अब इसको आप आसानी से निकाल सकते हो। देखिए सभी वेराइटी के देख लीजिए। तो देखिए, आपको एक बात नोटिस करनी है कि इस स्टेज पे जब आपके सीड्स आ जाए तब आपको इसको जो है वो पोट में लगाने के लिए तैयार है। तो आप ये बात का ख्याल रखिए, आप चार पाँच घंटे बाद हर एक घंटे में सीड्स को देखते रहिएगा। तो देखिए, मैं बाहर निकाल के दिखाता हूँ कि आपको कैसे पता चलेगा सीड्स तैयार है। देखिए ये ये जो ब्राउन कलर है, अगर आप उसको धीरे से नाखून से निकालना चाहो तो निकल जाए, इतने स्टेज में आ जाए तो समझ लीजिए आपके सीड्स जो है वो रेडी है सोइल में लगाने के लिए। ये देखिए, देखिए इस तरह से पानी में रखने से सीड्स का जो ऊपर का कवर होता है वो थोड़ा जो है वो आ, आ, आसान हो जाता है सीड्स को निकलने में, और जो सीड्स के जर्मिनेशन प्रोसेस होती है वो भी थोड़ी तेज़ हो जाती है, ताकि सीड्स जो है वो दो तीन दिन में ही आ, आसानी से बाहर निकल सके। तो इसीलिए पानी में हम सीड्स को भिगो के रखते हैं। देखिए, कई लोग क्या करते हैं कि जब पानी में सीड्स भिगोते हैं तो उसको फंगिसाइड वाले पानी में भिगोते हैं। तो देखिए, ऐसा नहीं करना, उसमें जो है वो जर्मिनेशन कम होने का चांस रहता है। आपको सिर्फ जो नॉर्मल पानी होता है, पीने का पानी, उसी में सीड्स को सोक करने हैं और किसी चीज़ की कोई ज़रूरत नहीं है। वैसे तो कुछ केमिकल भी होते हैं, लेकिन Adenium में उस सभी की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ पानी में भी ये हो जाते हैं। और एक और बात आप नोटिस कीजिए, जो अच्छी क्वालिटी के सीड्स होंगे वो पानी में पाँच छः घंटे रखने के बाद वो सीड जो है वो नीचे बैठ जाते हैं। तो ये बात भी आप नोटिस कीजिएगा। ऐसा नहीं कि ऊपर तैरने वाले सीड जर्मिनेशन नहीं होंगे, लेकिन जो सीड्स नीचे बैठ जाएंगे उसका जर्मिनेशन बहुत फास्ट होगा और उसकी क्वालिटी भी बहुत अच्छी होगी, और बाकी ऊपर वाले सीड्स भी जर्मिनेट तो हो ही जाएंगे।
तो चलिए अब जो है मैं किस सोइल मीडिया में इसको लगाना है वो दिखाता हूँ। तो देखिए ये मेरा सोइल मीडिया है जिसमें मैं सीड्स लगाता हूँ। मैं मेनली चार ही चीज़ों का इस्तेमाल करता हूँ। तो देखिए दोस्तों, ये सोइल मीडिया मेरे वेदर के हिसाब से है। मैं पाँच छः सालों से से, सेम इसी सोइल मीडिया में जो है वो सीड जर्मिनेट करता हूँ और मुझे बहुत अच्छा रिजल्ट मिलता है। सबसे पहली चीज़ है ये रिवर सैंड, जिसे हम नदी में से निकालते हैं, मीठे पानी में से, जो ब्राउन कलर की होती है। देखिए आप बारीक पाउडर मत लीजिएगा, थोड़ी मोटी वाली। फिर होता है कोकोपीट। तो ये दोनों जो है वो सबसे मेन इंग्रेडिएंट होते हैं। कोकोपीट को मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया कि किस तरह से प्रोसेस करना है, वो हमेशा याद रखिए। आप डायरेक्ट कोकोपीट यूज़ मत कीजिए, उसको जो प्रोसेस करना होता है तीन चार बार वॉश करके, वो बहुत ज़रूरी है। वो आप ज़रूर देखिएगा पिछला अगला वीडियो हमारा। फिर आता है ये कोयला। तो देखिए कोयला भी काफ़ी इम्पोर्टेंट होता है। ये लकड़ी का कोयला है, मैं इसका इस्तेमाल बड़े प्लांट में भी करता हूँ। आप इसका इस तरह के छोटे छोटे जो चिप्स होती है उसमें टुकड़े कर दीजिए और इसको इस्तेमाल कीजिए, बड़े टुकड़े सीड्स में मत कीजिएगा। और फिर आता है वर्मी कंपोस्ट, या आप जो भी गोबर खाद यूज़ करते हो वो ड्राई यूज़ करिएगा। देखिए ये ड्राई है और थोड़े जो है ये मेरे घर की गायों का गोबर है तो इसलिए इस तरह थोड़ा मोटा है। तो ये देखिए जो खाद है वो मैं थोड़ी कम मात्रा में इस्तेमाल करता हूँ। सबसे ज़्यादा देखिए कोकोपीट और रिवर सैंड होते हैं उसका मैं अंदाजे से तीस तीस परसेंट जितना इस्तेमाल करता हूँ और बाकी जो चालीस परसेंट बचा उसमें बीस बीस परसेंट जितना मैं कोयला और ये जो वर्मी कंपोस्ट होता है इसका इस्तेमाल करता हूँ। और आपके वेदर के हिसाब से आप जो कोकोपीट है वो कम या ज़्यादा मात्रा में इस्तेमाल कीजिएगा, क्योंकि इंडिया में हर जगह वेदर जो है वो सेम नहीं रहता। अगर आप गर्मी के सीज़न में सीड ग्रो कर रहे हैं और आपके यहाँ बहुत गर्मी है तो कोकोपीट ज़्यादा इस्तेमाल कीजिए, और अगर आप ठंडी के सीज़न में कर रहे हैं तो कोकोपीट कम और रिवर सैंड ज़्यादा इस्तेमाल कीजिए। ये आप हमेशा याद रखिए। और देखिए मैं जो सोइल मीडिया है ऑलरेडी बना के रखा है, क्योंकि मैं अगर वीडियो में बनाना जाऊँगा तो बहुत लंबा हो जाएगा, तो इसलिए मैंने ऑलरेडी ये बना के रखा है, आप देखिए। और इसमें मुझे बाई मिस्टेक जो है कोको चिप्स गिर गई थी तो कुछ कुछ दिखाई देगी, आप उसको अवॉइड करिएगा। तो इस तरह का जो है वो कोको जो सोइल मीडिया आपको बनाना है। तो ये मैं अभी गर्मी के सीज़न में लगा रहा हूँ, तो इसमें मेरे जो है कोकोपीट जो है वो थोड़ी ज़्यादा मात्रा में है। तो आप भी ये याद रखिएगा, ठंड का मौसम हो और आपके यहाँ जो बारिश ज़्यादा होती हो तो आप कोकोपीट कम इस्तेमाल कीजिएगा, और अगर गर्मी का मौसम है तो कोकोपीट थोड़ा ज़्यादा।
अब बारी है पोट सिलेक्शन की। तो देखिए इसके ऊपर मैंने काफ़ी डिटेल जो पिछले वीडियो में दी है, मैंने उसमें आपको साफ साफ मना किया है कि डिस्पोजेबल ग्लास मत यूज़ करिएगा। जो सीडलिंग ट्रे होती है वो भी Adenium सीड के लिए मत इस्तेमाल कीजिएगा। इसी तरह के पोट या फिर बकेट का ही इस्तेमाल कीजिए। तो देखिए मैं 10 सीड्स लगाने के लिए ये 6 इंच का पोट है वो इस्तेमाल करूँगा। अगर आपके पास 10 से ज़्यादा सीड्स है तो आप बढ़ा लीजिए। मैक्सिमम जो है वो 6 इंच के पोट में 10 सीड्स आप लगा सकते हो, या फिर उसके ज़्यादा सीड्स है तो आप थोड़ा बड़ा इस्तेमाल कीजिएगा। अगर आपको 5 सीड्स ही जर्मिनेशन करना है तो छोटा पोट 5 इंच का इस्तेमाल कीजिए। लेकिन देखिए हमेशा एक बात का ख्याल रखिए कि दो सीड्स के बीच में 1 इंच तक का गैप रहना चाहिए। ये देखिए अगर आपके पास 15-20 सीड्स है तो इस तरह का बड़ा 9-10 इंच का पोट इस्तेमाल कीजिए। तो मैं अभी ये 6 इंच के पोट में लगाने वाला हूँ। देखिए मैंने पिछले वीडियो में भी बताया, आज भी बता रहा हूँ कि पोट में सीड लगाने का बेनिफिट बहुत है। वो ये है कि देखिए इसमें मॉइस्चर कंट्रोल रहता है, तो वो वीडियो ज़रूर देखिएगा तभी आपको पता चलेगा। तो सबसे पहले पोट का जो बॉटम है वो मैं ये मूंगफली के छिलके है उससे कवर कर लेता हूँ। उसके बाद जो है सोइल मीडिया लगा आप डालिए, पूरा पोट भर दीजिए ऊपर तक। और एक बात आप नोटिस कीजिएगा कि सोइल मीडिया जो है वो मैंने थोड़ा ऑलरेडी मॉइस्ट करके रखा है ताकि जो जो हमारी रेत होती है वो और वर्मी कंपोस्ट है वो सब अच्छी तरह से मिक्स हो। वरना क्या होगा कि जो वर्मी कंपोस्ट नीचे बैठ जाएगा, सोइल ऊपर आ जाएगी, कोकोपीट वो सब अच्छी तरह मिक्स नहीं होता। इसलिए आप हमेशा थोड़ा पानी इसमें डाल दीजिए ताकि जो है वो सभी चीज़ अच्छी तरह मिक्स हो। तो देखिए पोट को पूरा ऊपर तक आप भर लीजिएगा इस तरह से, अच्छी तरह से भरिएगा। तो देखिए पूरी तरह से पोट भर लिया, सिर्फ आधे सेंटीमीटर जितना खाली रखा है क्योंकि इसके ऊपर अब हमें कवर भी करना होता है सोइल मीडिया सीड्स लगाने के बाद। तो सबसे पहले देखिए सीड्स हम बाहर निकाल लेते हैं। और देखिए दोस्तों यहाँ पे आपके पास दो ऑप्शन होते हैं सीड्स लगाने के। एक तो आप इसको हस्क के साथ लगा सकते हो और दूसरा जो है वो हस्क निकाल के जो ऊपर का ब्राउन कलर है वो निकाल के लगा सकते हो। मैं आपको दोनों मेथड बताऊंगा, आप ज़रूर देखिएगा। दोस्तों जब फ्रेश सीड्स होते हैं, मतलब हार्वेस्ट किए 1-2 महीना ही हुआ होगा, तो तब जो है वो आप बिना इसका जो ऊपर का ब्राउन कवर निकाले भी सीड्स को लगाओगे तो 100% जर्मिनेशन हो जाएगा। और अगर पुराने सीड्स है या फिर थाईलैंड से इम्पोर्टेड है, वो ऑलरेडी 5-6 महीने पुराने हो चुके होते हैं, तो उस हिसाब में जर्मिनेशन बढ़ाने के लिए आप इसका जो ये बड़ा ऊपर का कवर है वो निकाल सकते हैं। तो ये निकालना भी काफ़ी आसान है, बस थोड़ी प्रैक्टिस की ज़रूरत है। देखिए आप इस तरह से नाखून से निकालिए।
ये देखिए इस तरह। कई एक्सपर्ट लोग जो बहुत पुराने सीड्स होते हैं वो इसके ऊपर भी ये जो सफ़ेद आपको दिखाई दे रहा है, इसके ऊपर भी एक और सफ़ेद लेयर होता है, वो भी निकाल देते हैं। लेकिन वो आप बिगिनर हो तो कभी निकालिएगा नहीं, क्योंकि आपसे सीड्स ख़राब हो ही जाएगा। उसके लिए काफ़ी प्रैक्टिस की ज़रूरत है। तो अगर आप हस्क निकालना चाहें तो सिर्फ ब्राउन हस्क ही निकालिए, इसके नीचे का वाइट लेयर जो होता है वो मत निकालिएगा। यहाँ तक निकालने से भी सीड्स अच्छी तरह से जर्मिनेट हो ही जाएंगे। और मैं तो कहता हूँ कि अगर इंडियन सीड्स है जो भी वो फ्रेश ही होते हैं तो आप उसको ये ब्राउन कवर भी मत निकालिएगा। मैं तो आपको ये वीडियो में सिर्फ दिखाने के लिए निकाल रहा हूँ, बाकी जो सीड्स है वो मैं ऐसे ही लगाने वाला हूँ। तो देखिए इस तरह से आप नया सीड्स जो है वो सोइल मीडिया पर रख दीजिए। ये देखिए कई लोग क्या करते हैं कि यहाँ जो है वो रूट का और पत्तों का पार्ट ढूंढने की कोशिश करते हैं, उसकी कोई ज़रूरत नहीं होती। इस तरह से बस आप सीड्स रख दीजिए। तो चलिए मैं पहले सीड्स सभी रख देता हूँ, क्योंकि एक एक करके रखने जाऊँगा तो काफ़ी लंबा वीडियो हो जाएगा। एक्चुअली मैं ये एक वेराइटी के सीड्स जो है वो आपको इस तरह से हस्क निकाल के लगा के दिखाता हूँ, तो इस बात का आप ख्याल रखिएगा। तो देखिए दोस्तों, मैंने सारे सीड्स जो है वो इसमें लगा दिए हैं। दोस्तों एक्चुअली इसमें दस सीड्स लगाने थे, लेकिन कुछ दो तीन सीड्स ज़्यादा निकले तो मैंने वो दो तीन सीड्स के लिए एक्स्ट्रा पोट लेना जो फ़ायदेमंद है नहीं, इसलिए थोड़ा बहुत करके इसी में लगा दिए। आप हमेशा एक बात का याद रखिए कि दो सीड्स के बीच में कम से कम जो है एक इंच तक का गैप होना चाहिए, तभी जाके सीड्स जो है वो अच्छी तरह से। तो चलिए अब जो है वो मैं डायरेक्ट सीड्स लगा के आपको दिखाता हूँ। ये देखिए इसका जो है वो हस्क में नहीं निकालने वाला। देखिए मैंने आपको पहले भी बताया कि अगर फ्रेश सीड्स है तो आप इसको बेझिझक इस, इसी तरह लगा दीजिएगा। तो देखिए बाकी की सभी प्रोसेस सेम ही है, बस आपको ये सीड जो है वो डायरेक्ट इस तरह से रख देने हैं ऊपर बिना हस्क निकाले। देखिएगा। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर भी मैंने कुछ सीड्स ज़्यादा ही लगा दिए पोट के हिसाब से। तो आप हमेशा मैंने जो पहले बताया वो फॉलो कीजिएगा, क्योंकि दो तीन सीड्स के लिए मैं नया पोट इस्तेमाल नहीं करने वाला, क्योंकि ये वीडियो सिर्फ मैं आप लोगों के नॉलेज के लिए ही बना रहा हूँ, तो मैं तो किसी तरह मैनेज कर ही लूँगा। तो अब जो है वो सीड्स को ऊपर से कवर कर दीजिएगा इस तरह से। आपको ज़्यादा कवर नहीं करना, सिर्फ आधे सेंटीमीटर जितना करना है। जो हमारा सोइल मीडिया हमने बनाया है उसी से आपको कवर करना है। देखिए इस तरह अच्छी तरह से कवर कर दीजिए।
तो बस कोई सीड्स दिखना नहीं चाहिए उतना आप उसको जो है वो ऊपर कवर कर दीजिए लेयर। अब बारी है इसको पानी देने की। तो देखिए दोस्तों, ये आप स्प्रे से उसको पानी अच्छी तरह से दे दीजिए अभी ही। और हाँ, पानी में मैंने फंगिसाइड ऑलरेडी मिक्स करके रखा है। आप दो लीटर पानी में एक चम्मच से लेके आधे चम्मच तक का जो भी फंगिसाइड आपके पास हो वो मिक्स करके दीजिएगा। ज़रूरत नहीं किसी ब्रांड की, आपके पास जो भी अवेलेबल फंगिसाइड हो उसका आप इस्तेमाल कीजिए। अब बारी है कि हम इसको रखें कहाँ, तो देखिए ये भी बहुत ज़रूरी है। तो चलिए मैं दिखाता हूँ किस तरह मैं इसको रखता हूँ। तो देखिए जो मेरा शेड बना हुआ है, मैंने ग्रीन नेट से ऑलरेडी शेड बना के रखा है, तो उसी में मैं रखूँगा इसको जहाँ पे मैंने सारे Adenium रखे हैं। तो सबसे पहले आप इसको इस तरह से रख दीजिए। उसके बाद जो है वो आप पीछे देखिए, मैंने उल्टा पोट उस पर करके रखा है। ये देखिए मेरा शेड है, उसके नीचे मैंने यहाँ रख दिया। यहाँ पे नॉर्मल जो है वो सनलाइट मिलती रहेगी, डायरेक्ट इस पर गिरेगी नहीं। फिर देखिए ये एक खाली पोट लीजिए, जिस पोट में आपने लगाई उसी साइज़ का, और इस तरह से ऊपर आप इसको रख दीजिए ताकि जो है वो कवर हो जाए। और इसको आपको जो है वो दो दिन बाद उठाकर देखना है कि जर्मिनेशन स्टार्ट हुआ या नहीं। दो दिन तक इसको कुछ नहीं करना। जर्मिनेशन देखिए दोस्तों, तीन दिन से लेके पाँच छः दिन या फिर पंद्रह दिन के अंदर सारे हो जाएंगे, लेकिन मैक्सिमम जो है वो चार से पाँच दिन तक हो जाएंगे। आप तब उसको पोट को उठाकर देखिएगा, अगर जर्मिनेशन सभी हो गए तो फिर जो है वो वो उल्टा पोट रखने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो दोस्तों इसी तरह से मैं सीड जर्मिनेशन करता हूँ। आप मुझे कमेंट में बताइए कि आपको कैसा लगा वीडियो। अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, और जिन लोगों ने मेरे सीड्स खरीदे हैं वो मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों को किस तरह का जर्मिनेशन मिला है, क्योंकि आपकी कमेंट जो है वो मैं फीडबैक की तरह यूज़ करूँगा। मुझे भी अच्छा लगेगा कि मेरे सीड्स जो जिन लोगों ने लिए हैं उन लोगों के पास जर्मिनेशन हो गया है। अब एक और बात की कई लोगों का सवाल है कि हम इसको रिपोर्ट कब करें। तो देखिए ये सीडलिंग देखिए इस स्टेज में आने के बाद हमें रिपोर्ट करना है। तो देखिए ये छः सात महीने लग जाएंगे इसमें, तो तभी रिपोर्ट करेंगे तभी अच्छी तरह से मल्टी ब्रांच होगी और उसी से देखिए इस तरह का सीडलिंग बनेगा। तो वो मैं नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि किस तरह रिपोर्ट करना है और कब रिपोर्ट करना है, वो भी मैं नेक्स्ट वीडियो जो होगा उसी में आपको बताऊंगा। तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, तभी आपको पता चलेगा कि मेरा वीडियो जो नेक्स्ट आ चुका है। तो बस दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, और हाँ कमेंट मत करना भूलिएगा कि आपका जर्मिनेशन कैसा रहा। और भी कोई क्वेश्चन हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछिएगा। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में।